Hello friends, welcome to Easy Yoga with A B. I am Alka और आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी योगासन्स, वो योगासन्स जो आपको high blood pressure की अगर प्रॉब्लम है या लो ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है तो उसे आपको हील करने में, उसे आपको ट्रीट करने में बहुत हेल्प मिलेगी। एंड ऑल्सो आप अपनी बॉडी को ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम से प्रिवेंट कर सकते हैं। तो ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम सिर्फ बड़े लोगों को ही नहीं, आजकल हर एज के लोगों को होने लग गई है। और जो ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम होती है उसमें क्या होता है कि कोई सिम्टम्स तो होता नहीं है, पता नहीं पड़ता है। बहुत ज़्यादा अगर कोई आपको घबराहट होती है या फिर आपको कोई और प्रॉब्लम होती है, डॉक्टर के पास जाते हैं तो सबसे पहले डॉक्टर क्या करता है, ब्लड प्रेशर चेक करते हैं। तो उसका रीज़न यही होता है क्योंकि कोई सिम्टम्स स्पेसिफिक नहीं है ब्लड प्रेशर के लिए। तो ये अगर आपको डॉक्टर कहते हैं कि आपको बीपी की प्रॉब्लम होने लग गई है तो बेस्ट थिंग is that कि आप योगासन्स करना स्टार्ट कर दीजिए। तो अगर आप ये योगासन्स कंटिन्यू करते रहेंगे तो आपको जो high blood pressure की प्रॉब्लम है वो कभी नहीं होने वाली। So what are you waiting for, come on the mat and let's get started. तो सबसे पहला जो योगासन है high blood pressure के लिए वो है चाइल्ड पोज। कैसे करना है मैं आपको करके बताती हूँ, ठीक है। तो सबसे पहला हमारा आसन है चाइल्ड पोज, ठीक है, बाल आसन जिसे कहते हैं। इसमें हम क्या करेंगे, इस तरीके से हम जो नीज है उस पर हम अपनी बॉडी को इस तरीके से करेंगे और इनहेल करते हुए, सांस अंदर लेते हुए हम इस तरीके से जाएंगे और एक्सहेल करते हुए वापस हम नॉर्मल आ जाएंगे, ठीक है। ये होता है चाइल्ड पोजीशन में रह सकते हैं, रहिए। Then after आप वापस अपनी सांस छोड़ते हुए, एक्सहेल करते हुए वापस नॉर्मल पोजीशन में आ जाइए और फाइव टाइम्स एटलीस्ट इसे आप रिपीट कीजिए इस आसन को। अगला आसन है कोबरा पोज। इसमें हम क्या करेंगे, आप मेरे लेग्स की पोजीशन देखिएगा, ठीक है। आप अगर इस पोज में, मैं आपको बता देती हूँ कि मोस्टली चांसेस होते हैं पैरों में क्रैम्प आने में जब आप इनिशियली स्टार्ट करते हैं। तो अगर आपसे ऐसे में ऐसे करने में आपको क्रैम्प आते हैं तो आप इस तरीके से करके भी ये आसन कर सकते हैं, ठीक है। नाउ आप मुझे देखते जाइएगा और फॉलो कीजिएगा। आपको इस तरीके से आने के बाद में अपनी आपको मतलब उल्टा लेटना है। उल्टा लेट के हैंड्स की आप पोजीशन देख लीजिए, शोल्डर्स के बिल्कुल बराबर होने चाहिए आपके पाम। Now inhale, सांस अंदर लेते हुए आपको आपकी बॉडी को ऊपर की तरफ लिफ्ट करना है, ठीक है। Now एक्सहेल, सांस छोड़ते हुए वापस नॉर्मल पोजीशन में आना है। और ये जो आसन है ये आपको कम से कम फाइव टाइम्स रिपीट करना है, ठीक है। और आप जितनी देर सांस अंदर लेते हुए इस पोजीशन में कोबरा पोज में अपनी बॉडी को होल्ड कर सकते हैं उतनी देर आपको होल्ड करना है। और then after आपको लगे नहीं कर पा रहे हैं आप, तो आप वापस सांस छोड़ते हुए एक्सहेल करते हुए नॉर्मल पोजीशन में आ जाइए, ठीक है। और जो नेक्स्ट आसन है उसे हम कहते हैं सुखासना। उसमें क्या करना है, हम इस तरीके से बैठ जाएंगे, ठीक है। आपकी जो बैक है वो स्ट्रेट होनी चाहिए, आपके एब्डोमिनल के मसल्स हैं उन्हें आपको टाइट रखना है। नाउ एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि जब हम योगासन करते हैं तो हमेशा आपको आपके पेट के एब्डोमिनल है उन्हें टाइट रखना है और आपके जो लंग्स है उनके थ्रू आपको इनहेल उनके थ्रू आपको इनहेल और एक्सहेल करना है, ठीक है। नाउ इस तरीके से हम चिन्ह मुद्रा में बैठ जाएंगे सुखासना वाली पोजीशन में, and then eyes close and आपको नॉर्मली आराम से ब्रीथ करना है और अपना ध्यान बिल्कुल जो ये पॉइंट होता है यहाँ पे रखना है। ये जो आसन है ये आपको कम से कम पाँच मिनट के लिए करना है इनिशियली, और जब आपको अच्छा लगने लगे, क्योंकि इससे हमें जो हमारा ब्रेन है उसको बहुत ज़्यादा आराम मिलता है। आपकी बॉडी को आप फील कर सकते हैं कि आप जब सांस ले रहे हैं तो वो आपकी बॉडी में किस तरीके से फ्लो कर रही है। तो ये सारी चीज़ें आपकी बॉडी को ऑब्जर्व करने के लिए बेस्ट होता है। और ये आसन करते टाइम में ये ध्यान रखना है कि आपका जो ध्यान है वो यहाँ बिंदी वाली जो जगह होती है, लेडीज़ बिंदी लगाती हैं, इस जगह पे आपका ध्यान होना चाहिए, ताकि आप आ, एक ये जो आसन है क्योंकि ये एक तरीके का मेडिटेशन टाइप का है, तो ये आपको आपकी जो high blood pressure की प्रॉब्लम है उसे क्योर करने में बहुत हेल्प करता है, क्योंकि इस आसन से आपका जो माइंड है उसको और आपकी बॉडी को बहुत ज़्यादा रिलैक्स फील होता है, बहुत ज़्यादा आपको शांति मिलती है। नाउ अब जो हमारा नेक्स्ट आसन है उसे हम बोलते हैं ब्रिज पोज। इसमें कैसे करना है मैं आपको बताती हूँ, आप मुझे फॉलो करते जाइएगा, ठीक है। अब इस पोजीशन में क्या करना है, आपको इस तरीके से लेट जाना है सीधे, ठीक है। आप सीधा लेट गए, सीधा लेटने के बाद में आपको आपके जो लेग्स हैं वो इस तरीके से करने हैं। ऐसे करने के बाद में आपके पेट के जो एब्डोमिनल के मसल्स हैं इन्हें टाइट कर लीजिए। आपको लंग्स के थ्रू ब्रीद इन और ब्रीद आउट करना है। नाउ आपके जो हैंड्स है वो इस तरीके से होने चाहिए, इस तरीके से कर लीजिए। Then आपको अपनी बॉडी को, ये जो पोजीशन पोर्शन है इसको आपको ऊपर लिफ्ट करना है, ठीक है। कैसे करना है मैं बताती हूँ। ब्रीद इन करते हुए ऊपर लिफ्ट करना है और ब्रीद आउट करते हुए वापस नॉर्मल पोजीशन में आ जाना है, ठीक है। इसमें आप एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि जब आप ब्रीद इन करते हुए अपनी बॉडी को ऊपर लिफ्ट करते हैं तो उसके बाद में आपको आपकी बॉडी को और होल्ड करके रखना है, अपनी जो ब्रीद है उसे होल्ड करके रखना है। जब आपको लगे नहीं हो पा रहा है अब, then आपको वापस एक्सहेल करते हुए नॉर्मल पोजीशन में आ जाना है। और ये जो आसन है ये आपको कम से कम फाइव टाइम्स करना है, ठीक है। नाउ जो नेक्स्ट आसन है उसमें हम क्या करेंगे, अगेन हम इस तरीके से हों इस तरीके से अपना जो बॉडी पॉस्चर है वो करेंगे। Then हम इसे बोलते हैं पपी पोज। इसमें हम हम क्या करेंगे कि आप ये देखिएगा, लेग्स आपके स्ट्रेट रहने चाहिए और आपको इस तरीके से करना है, ठीक है। इसमें आपको अपने जो एब्डोमेन के मसल्स हैं, पेट के मसल्स हैं, उनको टाइट रखना है और जितनी देर आप ब्रीद इन करके होल्ड कर सकते हैं उतना कीजिएगा, ठीक है। तो आपने एक चीज़ नोटिस की कि जब आप ये योगासन करते हैं, पपी पोज करते हैं, तो इसमें क्या है कि जब आपके हाथ हैंड्स इस तरीके से जाते हैं तो आपको प्रॉपरली उनको स्ट्रेच करना है, उनमें खिंचावट होनी चाहिए और जो वेट है, आपकी जो बॉडी का वेट आ रहा है वो आपके एब्डोमेन को उस पर आना चाहिए, उन पे जो मसल्स हैं उन पे प्रेशर पड़ना चाहिए ताकि जो आपके फैट इकट्ठा हुआ है उसको बर्न करने में ईजी रहे। तो आपको मैंने ये जितने भी योगासन्स बताए हैं high blood pressure की प्रॉब्लम से रिलेटेड, तो ये आप कंटिन्यू करते जाइए। आप एटलीस्ट फिफ्टीन डेज़ के लिए ये योगासन्स कीजिए और आपको इसके रिजल्ट दिखने स्टार्ट हो जाएंगे। बट मैं आपको यही कहूँगी कि सिर्फ फिफ्टीन डेज़ नहीं, आप इससे कंटिन्यू करते रहिए। और एक बार जब आप योगा करना स्टार्ट कर देंगे तो योगासन से आपकी बॉडी इतना रिलैक्स फील करती, तो ये बहुत हेल्पफुल है। और नेक्स्ट चीज़ और मैं आपको कहना चाहूँगी कि आपको high blood pressure की प्रॉब्लम है तो आपको अपने फूड का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए। आप ज़्यादा स्पाइसी फूड मत खाइए, आप लाइट फूड खाइए जो सात्विक भोजन होता है। और जो आपका खाना खाने का टाइम है उसे आप शेड्यूल कीजिए, उसे आप फिक्स कीजिए। हमेशा जो मॉर्निंग का टाइम है खाना खाने का, वो एटलीस्ट आप ब्रेकफास्ट वगैरह जो भी है आपका जो टेन टू इलेवन का टाइम होता है उस टाइम में आप ले लीजिए। लंच आप जितना जो लेते हैं, जैसे आप अगर एक दो बजे के आसपास लेते हैं तो उस टाइम ले लीजिए। और जो नाइट में डिनर आप करते हैं वो आप अगर लेट डिनर करते हैं तो मैं आपको यही कहूँगी कि आप अगर लेट डिनर करते हैं नौ बजे या उसके बाद में या आठ बजे के बाद में, तो आप थोड़ा सा लाइट फूड खाइए। लेकिन अगर आप जल्दी करते हैं तो आप आपकी अच्छी खासी डाइट ले सकते हैं। और बेस्ट चीज़ होती है कि आप हमेशा जो खाना है, डिनर है आपका, seven to eight o'clock के बीच में आप कर लीजिए। उससे क्या होता है कि हर किसी इंसान की एक टेंडेंसी होती है कि टेन ओ क्लॉक के आसपास तक आप सोने के लिए जाते हैं बेड पे, तो आपकी बॉडी को खाना पचाने के लिए, डाइजेस्ट करने के लिए दो घंटे तीन घंटे का जो भी टाइम मिलता है वो सबसे बेस्ट होता है, क्योंकि वो जब डाइजेस्ट हो जाता है तो सोने के बाद में आपको कोई प्रॉब्लम भी नहीं होगी। क्योंकि होता क्या है, हमारी बॉडी का सिस्टम क्या है कि हम जब खाना खाते हैं तो डाइजेस्ट करने के लिए अगर आप थोड़ा सा इधर उधर नहीं घूमेंगे या फिर कोई काम नहीं कर रहे हैं, आप जस्ट जाके खाना खाया और आप लेट गए, तो जो आपकी बॉडी है वो खाने को ढंग से डाइजेस्ट नहीं कर पाती है, क्योंकि डाइजेशन की जो प्रोसेस है वो बहुत स्लो हो जाती है। इसलिए आपका खाना, आपका जो शेड्यूल है वो हमेशा प्रॉपर होना चाहिए और रेगुलर योगासन्स करते रहिए। और एक बात और कहूँगी कि अगर आप योगासन मॉर्निंग में नहीं कर पा रहे हैं, अर्ली मॉर्निंग, तो आप शाम के टाइम में कर सकते हैं। और ये चीज़ भी बताऊंगी कि आप योगासन करने से आपने दो या तीन घंटे पहले कुछ नहीं खाया हो, मतलब कि आपने आपका जो पेट है वो खाली होना चाहिए। Okay, thanks for watching, stay healthy, bye bye.